Hello guys, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे लहसुन वाली mirchi fry. आप इसके साथ एक या दो रोटी ज़रूर ज़्यादा खाने वाले हो, ये बहुत स्वादिष्ट बनती है। इसे बनाने के लिए यहाँ एक पैन में लेंगे दो चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच लेंगे सौंफ और लेंगे एक चम्मच राई, आधा चम्मच मेथी दाना। मेथी कम ही लें क्योंकि इससे टेस्ट थोड़ा कड़वा आता है। आधा चम्मच कलौंजी। अब इन सबको लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूने, इसे सिर्फ एक मिनट के लिए ही भून लेंगे क्योंकि जो इसमें सीलन होगी वो चली जाएगी और इसका अच्छा सा पाउडर बनेगा। ये देखिए धनिया को हमने अच्छे से भून लिया है। अब इसे हल्का ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद अब हम इसे एक मिक्सी के जार में डाल देंगे और अब इसे बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। ये देखिए मसाले को यहाँ पर हमने बिल्कुल बारीक पीस लिया है। और अब यहाँ पे ली है कुछ हरी मिर्चें। यहाँ पर हमने हरी मिर्च को अच्छे से धो लिया है और कपड़े से पोंछ कर इसका सारा पानी सुखा लिया है। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। और अब क्या करेंगे, मिर्ची में बीच से एक लंबा कट लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से मिर्ची में हम लंबा कट लगा लेंगे जिससे हम इसमें मसाला भरें वो आसानी से इसमें हम भर सकें। सभी मिर्ची में इस तरह से हम लंबे लंबा लंबा कट लगा लेंगे। ये देखिए सभी मिर्ची में हमने कट लगा लिया है। और अब एक बाउल में डालेंगे मसाला। इस मसाले को आप ज़्यादा बनाकर भी रख सकते हो, जब भी आपका मन करे आप मिर्ची बना सकते हो। ये देखिए हमने पूरा मसाले का यूज़ नहीं किया, हमने थोड़ा मसाला रख अलग से रख लिया है। और यहाँ पे ली है दस बारह लहसुन की कलियाँ और इसे बिल्कुल बारीकी से इस तरह से पीस लिया है। अब इसे इसमें डाल देंगे। और अब यहाँ डालेंगे एक चम्मच आमचूर पाउडर, डालेंगे आधा छोटा चम्मच काला नमक, एक चम्मच नॉर्मल खाने वाला नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हो। डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और एक नींबू का रस। ज़्यादा खट्टी करनी है तो यहाँ पर आप डेढ़ या दो नींबू का रस डाल सकते हो। और इसे मसाले को अच्छे से बाइंड करने के लिए यहाँ पर डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। हम थोड़ा-थोड़ा करके ही मस्टर्ड ऑयल इसमें डालते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। अभी यहाँ ऑयल की कमी है, थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल हम फिर से डालेंगे।
और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हम इसे मिर्ची में अच्छे से स्टफ़ कर सकें। ये देखिए मसाला अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ पर जो मिर्ची हमने कट लगा के रखी थी, मसाले को इसमें भर देंगे। इसे हम बिल्कुल अंदर तक दबा दबा के भरेंगे, क्योंकि जब हम जब हम इन्हें फ्राई करेंगे तो मसाला बाहर ना निकले। ये देखिए इस तरह से हम मसाले को अच्छे से इसमें भर देंगे। ये देखिए मिर्ची में हमने मसाले को अच्छे से बिल्कुल दबा दबा के भर दिया है। ये अच्छे से स्टफ़ हो गई हैं और इसी तरह सभी मिर्ची को हम मसाले से भर लेंगे। सभी मिर्ची को हमने भर लिया है और थोड़ा सा ये मसाला एक्स्ट्रा बच गया है। और अब यहाँ एक पैन में लेंगे दो बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल। ये मिर्चें मस्टर्ड ऑयल में ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती हैं। इसे गरम कर लेंगे। ये देखिए ऑयल हमारा गरम हो चुका है। अब स्टफ़ की हुई मिर्ची को इसमें डाल देंगे। ये देखिए मिर्ची को हमने इसमें डाल दिया है और मसाले को भी इसी के साथ इसमें डाल देंगे। और अब हम इसे एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर भून लेंगे। ये देखिए मिर्ची को हमने एक से डेढ़ मिनट के लिए लो फ्लेम पर भून लिया है। ये कुछ इस तरह की दिखने लगी है। और अब क्या करेंगे, फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे और अब इसे ढक कर थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए लहसुन वाली mirchi fry बनकर तैयार हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। आप दो रोटी ज़रूर एक्स्ट्रा खाने वाले हो। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप इसे फ्रिज में रखकर वन वीक के लिए स्टोर कर सकते हो। और क्योंकि गर्मियाँ हैं, अगर बाहर रखेंगे तो जल्दी से चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। आप इसे बनाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बाय।